दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। बड़ी खबर, बिहार में स्वास्थ्य विभाग में बम्पर बहाली, इस साल होगी तीस हजार नियुक्तियां। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा उन्नीस हजार पदों पर 15 सितंबर तक हर हाल में होगी बहाली। जी हाँ, बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कोरोना की संभावित तीसरी लहर से लड़ने के लिए विभाग के अपर मुख्य सचिव सहित अधिकारियों के साथ हाई लेवल बैठक कर विस्तृत कार्य योजना बनाई है। मंगल पांडे ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि विभाग द्वारा विभिन्न स्तरों पर सघन समीक्षा करते हुए भविष्य के लिए तैयारी की जा रही है। वर्ष 2021-22 में स्वास्थ्य विभाग द्वारा तीस हजार नियुक्तियां विभिन्न पदों पर की जाएगी। आगे मंत्री पांडे ने बताया कि व्यवस्थाओं को और बेहतर करने के लिए मानव बल की आवश्यकता है। इस क्रम में छह हजार तीन सौ अड़तीस विशेषज्ञ और सामान्य चिकित्सक, बत्तीस सौ सत्तर आयुष चिकित्सक, छियालीस सौ इकहत्तर जीएनएम और बिरानबे सौ तैंतीस एएनएम की नियुक्ति 15 सितंबर 2021 तक कर लेने के निर्देश दिया गया है। साथ ही अलग-अलग पदों पर लगभग 7000 नियुक्तियों की प्रक्रिया बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से पूरी करने का निर्देश भी दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में एक बार फिर बैंकों के खुलने के समय में कटौती। लॉकडाउन 4 के दौरान सुबह 10 से दोपहर 2 बजे तक ही होगा काम। जी हां, कोरोना के हालात को देखते हुए बिहार में बैंकों के खुलने के समय में एक बार कटौती की गई है। लॉकडाउन 4 के दौरान सुबह 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक ही बैंक खुलेंगे। स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी ने सर्कुलर जारी करके यह जानकारी दी है। बताया जा रहा है कि कोरोना की दूसरी लहर के कारण बैंक कर्मी दशहत में है, जिसके कारण यह फैसला लिया गया है। बड़ी खबर, बिहार के पुलिस कर्मियों को मिली चेतावनी, ड्यूटी पर तैनाती के दौरान मोबाइल चलाया तो खैर नहीं। जी हां, बिहार में ड्यूटी पर तैनाती के दौरान मोबाइल चलाने वाले पुलिस कर्मियों और पुलिस अधिकारियों को चेतावनी मिली है। ड्यूटी पर रहने के दौरान अगर बिना वाजिब कारण के मोबाइल चलाया तो फिर खैर नहीं। बड़ी संख्या में पुलिस कर्मियों की ड्यूटी के दौरान सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने, गेम खेलने या वीडियो देखने की शिकायत मिलने के बाद यह आदेश जारी किया है। बिहार के पुलिस मुख्यालय की ओर से इस बाबत एक आदेश जारी किया गया है। पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि ड्यूटी के दौरान मोबाइल के बेजा इस्तेमाल पे उनके काम पर गलत असर पड़ रहा है। वीआईपी सुरक्षा, ट्रैफिक व्यवस्था या पुलिस पोस्ट पर ड्यूटी के दौरान पुलिसकर्मियों या अधिकारियों को हमेशा सजग और चौकस रहना होता है। पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी आदेश में आगे कहा गया कि ऐसे कई दफे देखने को मिलता है कि ड्यूटी पर रहने के दौरान ही पुलिसकर्मी बेवजह मोबाइल चलाते हैं। साथ ही आदेश में कहा गया है कि सभी पुलिस पदाधिकारी और पुलिसकर्मी अपनी ड्यूटी के दौरान किसी भी तरह का फोन न चलाए, सिर्फ विशेष परिस्थितियों में इसकी इजाजत होगी। ऐसा न करने पर इसे अनुशासनहीनता माना जाएगा और कार्रवाई भी होगी।
बड़ी खबर, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला 15 जून तक सभी डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ की छुट्टियां रद्द। जी हाँ, बिहार सरकार ने कोरोना महामारी की रोकथाम को लेकर सभी डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टी 15 जून तक रद्द कर दी है। स्वास्थ्य विभाग के विशेष कार्य पदाधिकारी एस एस पांडे ने इस बारे में आदेश जारी कर दिया है। यह निर्देश तत्काल प्रभाव में राज्य भर में लागू रहेगा। इसके पूर्व 31 मई तक ही स्वास्थ्य विभाग के सभी डॉक्टर और कर्मियों की छुट्टी रद्द की गई थी। अगली बड़ी खबर, बिहार में इस दिन से दोबारा शुरू हो जाएगा 18 प्लस उम्र के लोगों का वैक्सीनेशन। हेल्थ मिनिस्टर मंगल पांडे ने किया ऐलान। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस की रफ्तार थमती हुई नजर आ रही है। इसी बीच राज्य सरकार कोरोना वैक्सीनेशन में तेजी लाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि अगले दो तीन दिन के भीतर 18 से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। आपको बता दें कि राज्य में वैक्सीन शॉर्टेज की वजह से टीकाकरण पर रोक लगा दिया गया है। मीडिया से बात करते हुए मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में दो से तीन दिन में 18 से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन देने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में अब छात्र पढ़ेंगे जल जीवन हरियाली विश्वविद्यालय के कोर्स में होगा शामिल। जी हाँ, शिक्षा विभाग लॉकडाउन के बाद कुछ बड़े निर्णय लेने जा रहा है। इसमें सबसे पहला और अहम निर्णय राज्य सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट जल जीवन हरियाली अभियान से जुड़ा होगा। दरअसल प्रदेश के सभी परंपरागत विश्वविद्यालयों के डिग्री कॉलेज के पाठ्यक्रम में जल जीवन हरियाली की विषय वस्तु को शामिल करने की योजना है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने इस संबंध में उच्च स्तरीय विचार मंथन के बाद इस तैयारी पूरी कर ली है। लॉकडाउन हटने के बाद इस संबंध में औपचारिक घोषणा तय मानी जा रही है। खबर, पाँच जून से शुरू होगी बिहार की डेढ़ दर्जन पैसेंजर ट्रेनें। आइए जानते हैं पूरी जानकारी। कोरोना के बढ़ते प्रकोप और यात्रियों की घटती संख्या के कारण रद्द कर दी गई कई पैसेंजर ट्रेनों को फिर से शुरू किया जा रहा है। पूर्व मध्य रेलवे की ओर से इसके बारे में जानकारी दी गई है। इन ट्रेनों के चलने से यूपी बिहार के यात्रियों को बड़ी राहत मिलेगी। यह ट्रेनें डेमो और मेमो स्पेशल पैसेंजर बनकर पाँच जून से पटरी पर दौड़ेगी। यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर पूर्व मध्य रेल क्षेत्र अधिकार के विभिन्न रेलखंडों से संचालित की जाने वाली पूर्व में स्थगित 24 पैसेंजर स्पेशल ट्रेनों का परिचालन 5 जून से पुनर्बहाल किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी ट्रेनों का ठहराव समय और मार्ग पहले की तरह होगा, इसमें किसी तरह का बदलाव नहीं किया गया है। इन पैसेंजर ट्रेनों के शुरू होने से यूपी के बलिया, गाजीपुर, चंदौली के यात्री को बिहार के विभिन्न जिलों में जाने में सुविधा होगी। इसके साथ ही बिहार के दरभंगा, सहरसा, राजगीर, गया, वैशाली, सोनपुर, कटिहार, समस्तीपुर आदि जिलों के यात्रियों को भी राहत मिलेगी। बड़ी खबर, अब राज्य में खुलने लगा सैलून, फर्नीचर और स्टेशनरी की दुकानें, लोगों ने अपनाया कोविड प्रोटोकॉल। जी हाँ, दो जून से 8 जून तक दुकानों और प्रतिष्ठानों के खुलने एवं बंद करने के संबंधी दिन एवं समय का नए सिरे से निर्धारण किया गया है। बात करें पटना जिला की तो दुकानें और प्रतिष्ठान अब तीन श्रेणियों में बांटकर अलग अलग निर्धारित दिन पर खुलेंगे। इनके खुलने का समय सुबह छह बजे से दोपहर दो बजे तक होगा। आपको बता दें कि पटना में अब electrical goods, electronics, salon parlour, automobile से जुड़े तमाम दुकान, वाहन प्रदूषण केंद्र, फर्नीचर की दुकानें, स्टेशनरी और सौंदर्य प्रदान की दुकानें खुलेगी। राज्य के अन्य जिलों में भी वहां के डीएम के निर्देश अनुसार ऐसी दुकानें अल्टरनेट डे पर खुलेगी।
रागी।
साथ ही आपको बता दें कि लॉकडाउन का पालन कराने व खोलने वाले दुकानों पर नजर रखने के लिए दंडाधिकारी व पुलिस पदाधिकारियों की कई टीमें सड़क पर रहेगी। वह तमाम टीम सड़क पर लॉकडाउन का पालन व दुकानों के अंदर कोविड प्रोटोकॉल के तहत नियमों का पालन कराएगी। इसके साथ ही अगर कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन किया गया तो दुकानों को तत्काल बंद भी करा दिया जाएगा। बड़ी खबर, किराए पर रहने वालों के लिए आई बड़ी खबर, सरकार ने नए कानून को दी मंजूरी, पहली बार मिलेंगे ये अधिकार। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में किराए के कानून पर बड़ा फैसला लिया गया है। प्रधानमंत्री ने इस कानून को मंजूरी दे दी है। यह कानून सभी प्रदेशों में समान रूप से लागू होगा। फैसले में कहा गया है कि मॉडल टेनेंसी एक्ट को या तो नए रूप में लागू किया जाए या फिर पहले से चले आ रहे रेंटल कानून को संशोधित कर लागू किया जाए। आपको बता दें कि नए कानून के मुताबिक प्रॉपर्टी मालिक और किराएदार दोनों को एग्रीमेंट साइन करने के बाद संबंधित अथॉरिटी का मासिक किराया, किराए की अवधि और मकान मालिक और किराएदार पर रिपेयरिंग के छोटे बड़े काम की जिम्मेदारी जैसे तमाम जानकारियां देनी होगी। बाद में अगर कोई विवाद हुआ तो दोनों पक्ष अथॉरिटी के पास जाएंगे। साथ ही नए कानून के बारे में कहा गया है कि यह रेंट से संबंधित पूरे कानूनी ढांचे में बड़ा बदलाव करेगा, जिससे देश में रेंटल हाउसिंग में तेजी से प्रगति होगी।
जाएंगे।
इससे हर तरह की विकास में तेजी देखी जाएगी। इस नए कानून की मदद से देश में रेंटल हाउसिंग मार्केट को बढ़ाने की कवायद है। सभी इनकम ग्रुप के लोगों के लिए रेंटल हाउसिंग की व्यवस्था हो सके और जिन लोगों को बेघर होने की समस्या से जूझनी पड़ती है उन्हें भी इस कानून से बड़ी मदद मिलेगी। बड़ी खबर, पटना यूनिवर्सिटी ने रद्द किया नामांकन टेस्ट, अब बारहवीं के नंबर पर ही होगा ग्रेजुएशन में दाखिला। जी हां, पटना विश्वविद्यालय के द्वारा इस बार कोरोना के प्रकोप व छात्रों की स्वास्थ्य की सुरक्षा के मद्देनजर नामांकन टेस्ट नहीं कराने का निर्णय एकेडमिक काउंसलिंग की बैठक में लिया गया। इंटर में अच्छे अंक पटना विश्वविद्यालय में एंट्री दिला सकते हैं।
आप
आपको बता दें कि पहले जब एंट्रेंस टेस्ट होते थे तब इंटर में सिर्फ पास होना अनिवार्य था।
था।
एंट्रेंस टेस्ट का परफॉर्मेंस मायने रखता था। इस बार इंटर के मार्क्स मायने रखेंगे, जिनका अंक अधिक होगा उनका नामांकन विश्वविद्यालय में होगा। सारी प्रक्रिया ऑनलाइन ही होगी, सिर्फ बीएड, एलएलबी व बिलीव में यह प्रक्रिया नहीं रहेगी।